हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग आज हम बात करने वाले मूवी का नाम है किंग्समैन गोल्डेन सरकिल तो चलिए आए शुरू करते हैं और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया रिप्या सब्सक्राइब कर दे और इस चैनल को बड़ा बनाने मदद करें मुवी के स्टेंग में दिखाया जाता एग्जी किंग्समैन के सॉब से निकर रहा होता है तभी कोई एग्जी को बुलाता हैgoing देखता है कि वो चार्ली है तभी तीन गारिया एक एकजी की और आती है तो चारली कहता है मैं अगर तुम्हारी जगा होता तो अपनी गारी अनलोग कर देता है तभी एकजी चारली को गारी में धक्का देकर बैठा देता है और दोनों में फाइट स्टार्ट हो जाती है चलती गारी में फाइट करते करत चलता है चार्ली के हाथ आइरन के हो गया है और वो गारी में लगे स्क्रीन से कुछ लेने की कोशिश कर रहा होता है इतने में उस गारी का ड्रैवर एकजी के नाइब से मारा जाता है तभी वो गारी जाकर टकरा जाती है और चार्ली गारी से बाहर आ जाता है बिना आर्म के और वौ तिन गारियां जो XY के गारी का पीछा कर रहती ussे गेर लेती ही तभी XY अपने गारी को ड्रिफ लट कर करकर ड्रिफ करते हुए वहां से निकलता है फिर वह तीन गारिया भी XY 4 से पीछा करने लगती है तब ही एकजी मरलीन से पुछता है पर्मिशन के लिए उन गारियों को उड़ाने के लिए तो मरलीन मना कर देता है कहता है अभी नहीं और ट्राफिक उसके लिए केलियर कर देता है और फिर जब एकजी डाग जून में पहुंचता है तब वो मिजाल फायर करने की पर्मिशन तब एक जी मिजाल फायर कर और उन तीन गाड़ी को उड़ा देता है और तब मर्लीन कहता है वहां से जल्दी निकलो पॉलिस आ रही और फिर एक जी वहां के पास के लेक में गारी सही खुश जाता है और अपनी बिरत रोक कर एक सिक्रेट जगा पर मर्लीन के हिल्प से पहु एक जी हैरी के घर के आगे मैन होल से निकलता है और अंदर जाता है तो पता चलता है कि प्रिंसेस अब उसी के साथ रहती है और वो दोनों एक जी के दोस्त के बर्डे पार्टी में जाते हैं और फिर ड्रिंक होता है पर एक जी ये कहकर मना कर देता है कि उससे अपनी हुआधे दुसरे आदमी को बोलती है नहीं भागने लगता है तब पॉपी अपने ऩरो डॉबर को विशल करके बोलाती है। फिर आदमी को बोली थी वो उसे पकटकर में डाल देता है। भुपी फिर उसे बोलती है, मेरा सलून जो सामने देख रहें उसमें जाओ और उसमें अपने और फिर पॉपी उस आदमी के मीट से कुप करने लगती है, रेक जी कहीं जाते रहता है तब ही परिंसेश बूलाती है रात के डिनर प्रेक्टिस के लिए तब एक जी बताता है कि वो सब जानता है, हैरी ने उसे सिखा है, और वो हम इमोशनल होकर वहाँ से चला जाता है, किंग्समेन टेलर शॉप पे पहुंचता है, अंदर जाते ही देखता है, मिटिंग के लिए उसका वेट हो रहा होता है, रॉक्सी भी आई भी रहती है, नया वोस भी आया है, अटैक हुआ था, वो चारले था, और इसे गोल्डन सर्किल के बारे में बात करता है, तभी जी सादमी को पॉपी भेजती है, वो वहाँ सलून में जाता है, और उसके चेस्ट पे गोल से सर्किल बनाया जाता है, और वो वापस आता है, और पॉपी उस बर्गर खाने को दे तभी एकजी का डॉप, एकजी के रूमें जाने के लिए डोड पर खरा रहता है, उतने में आकर एकजी का दोस्त वो डोड खोल देता है, तभी वो भी अंदर आता है और एकजी के स्टप को हाथ लगाता है, तलती से एक बटन प्रेस होने पर किंग्समेन के एक्विमेट बाहर निकलाते हैं, तभी वो ग्लासेस लेकर पहनता है और वो बॉम भी लेता है जो एकजी को दिखता है, एकजी उसे लाइटर नीचे रखने के लिए बोलता है, तभी कहां से एक मीजाहिल से अटाइक होता है और उसके घर पे और पोड़े यूगे में जहां जहां इसमें के स्पाई रहते हैं, तभी पॉपी को दिखाया जाता है, वो चार्ली को एक नए आर्म गिफ्ट देती है और वो से टेस्ट कराती है, तभी एकजी को दिखाया जाता है, वो वहीं टेलर शॉप के आगे खड़ा रहता है, और वहां मर्लीन आता है, एकजी उसे फू अभी वक्त इमोशनल होने का नहीं है, अपनी ट्रेनिंग याद करो और डूम्सडे की प्लानिंग के पेचल, तभी वो दोनों निकलते हैं प्लान के हिसाब से और पहुंसते हैं एक लॉकर के पास, जो कहा जाता सारी मुसभबतों का इलाज इस लॉकर में है, जब वो लॉकर खुलते हैं, तो उन्हें उसमें से एक विस्की की बोतल दिखाई देती है, वो उसे पीते हैं और इमोशनल बाते करते हैं, और फिर एक जी को बोतल खत्म होने के बाद बोतल के नीचे लास्ट में कुछ लिखा हुआ मिलता है, कहा जाना है वो समझ जाते हैं, वो वहाँ प बुसता है कौन हो तुम लोग, तब मरलीन और एक जी बताते हैं, वो किंग्समें टेलर से हैं, तब वो आदमी बोलता है, एक टेलर के लिए बायो मेट्रिक्स हैक करना मुस्किल है, फिर लड़ाई स्टार्ट हो जाती है, मरलीन टकराने से बीहोस हो जाता है, और एक जी के पारने के लिए तब ये एक लड़की आती है, जिसका नाम जिंजे रहता है, और वो उस आदमी से कहती है, मुझे एक छाता मिला, जिस पे किंग्समें का लोगो बना हुआ है, और वो उन लोगो को खल देती है, और बताती है, उस आदमी का नाम टकीला है, और बताती है, व कोई कोई लो फ्रिक्वेंसी सुनाई दी थी उसका पीछा कड़ हैरी के पास पहुंचे और उसका इलाज किया पर उसे कुछ याद नहीं तभी सिंसिफ्ट होता है पॉपी लेंड अपके तरफ जो पॉपी का अड़ा है चार्ली को जाते वे दिखाया जाता है पॉपी से मिलत है और वो कहती इसका इलाज मेरे पास है फिर दिखाया जाता है कि एक जी और टकीला कहीं जाते हैं और वो एक आदमी के पास पहुंचे जिसका नाम शेंपएं रहता है और वो उनका बोसर है इस्टेटमेंट का एकजी हैरी को बचाने के लिए ठेंग्यू भी बोलता आए और वो golden circuit के बारे में भी बताता है तभी उनका बोश शेंपियन टकीला को काम देता है एकजी की help का तभी उसे भी उसी सिंगर के तरह सरीर में सारे वो poison का असर दिखने लगता है तभी शेंपियन कहता है तो मैं चेकट की जवरत है और वो काम नए agent को देता है जिसका नाम व Marilyn Harry के बारे में बात कर रहे होते हैं और फिर Marilyn Harry का骂च pursue लेने के लिए उसके कमरी में पुरा पानी से भड़ देता है पर वो कुछ समझ नहीं पाता है, उसके बाद उसे वो टेस्ट रोकना पड़ता है, दरसल वो टेस्ट उसका याद दिलाने के लिए था, पर उसे कुछ याद नहीं आता है, तबी मर्लीन हैरी के पास जाता है, ये तुम्हें याद दिलाने के लिए किया गया था, पर हैरी कहत कि मुझे कुछ मुझे जाने दो मेरे बटरफ्लाई कलेक्शन के लिए तभी तभी दिखाया जाता है एकजी फ्रिंसेस के पहलेस पर जाता है और उसे वाइब कहता है क्योंकि वह कुछ तिनों के लिए विस्की के साथ बाहर जा रहा होता है चारली के गर्फ्रेंड को मिलने एक कॉंसर्ट में फिर वह वहां पूछे पहुंसते हैं और उन्हें चारली के गर्फ्रेंड दिखती है और फिर उसे बात करते हैं तभी एकजी को वह पॉईजन के साइड एफेक्ट वाले कुछ लोग दिखते हैं तो वह उनके पिक्चर मरलीन को बेशता है और वह तब मर वर दोगी से मरवा देती ह fils और फिर एकजी को दिखाया जाता है की वह चाईर्ली के गर्फ्रeंड के साथ वह चाईर्ली की गर्फ्रेंड एकजी से कहती है चलो मेरे टेंट में जाता है और वह साइड में जाकर प्रींसफ इसको कॉल करता है जो काम देंसरकिर उसके बैक पर बना वह देखता है तब वह कहता है और ट्रैकर उसके सरीर में इंप्लैंट कर देता है उसके बाद बाहर आके वह प्रिंसेस को कॉल करता है पर वह नहीं उठाती है तब वह हैरी के पास जाता है और वह देखता है कि वह अपना सामान पैक कर रहा होत और प्रिंसेस के फोन ट्राइ कर रहा होता है बार में बैठ कर तभी उसे कुछ याद आता है और वो हैरी के डॉग जैसा हैरी के सामने लेकर पहुंच जाता है और हैरी को देता है हैरी खुश होता है वैसे ही एकजी उस पे गंदान देता है तब हैरी उस डॉग को बचाने ल तब कोई जरूरत नहीं मर्लिन तब दिखाया जाता है कि एकजी हैरी को वास देता है और वो लोग हैरी एकजी मर्लिन और विसकी बैठे हुए होते हैं किसी बार में और कुछ लोग कहते हैं निकल जाने के लिए तो हैरी वहां से उठता है और गेट बंद करता है पहले के तर पास इसका antidote है पर उसे drugs के business के legality के लिए करती है और ये सब US President और वो लोग देख रहे होते हैं पॉपी के news के बाद देखा जाता है कि worldwide panic का महाल है और hospital में patients की number बढ़ने लगते हैं US President भी कहते हैं वो नहीं मानेंगे उनकी सर्तों को इसे indirect जो drugs लेते हैं वो सब criminal खुदी मर जाएंगे और वो इसे win-win situation बता कर celebrate करते हैं और ये सब statement में बैठे agent सुन रहे होते हैं और champion कहता है ये गलत है तभी Merlin और ginger कॉल करते हैं और Charlie के girlfriend के बारे में बताते हैं कि वो Charlie से बात करते रहती है और उसे track करते हैं क्योंकि उसे भी वो blue रेशिश हुआ हुआ होता है वो उसे lab में बुलाता है एक जी हैरिया और विसकी जाते हैं और उसे lab से antidote लेकर भागते हैं तभी Charlie भी उनके पीछे जाता है जब तक एक जी भी केवल कार पर बैट जाता है और Charlie को buy करते रहता है पर थोरे देर बाद Charlie उसे केवल कार में call करता है और उसे फिर वो round round गुमाने लगता है तभी विसकी अपने gadget से उस Kevin कार को के wire को काट देता है और वो गिडने लगते हैं एक destination spot पे उसे टकराने वाले तभी एक जी विसकी के parachute खोल देता है और वो बच जाते हैं और फिर एक जी हैरी को मिलने के लिए बोलाता है है और जब विसकी पॉपी के लोगों को मार कर अंदर आता है और जब हैरी से गन मांगता है तभी हैरी गोली मार देता है और फिर एक जी बोलता है तुमने ये क् किया और स्टेट्मेंट में इंफर्म कर देता है फीड जब वो एंटीडोट लाने जाता है दूसरी बार तो जब तक चार्ली उस लैप को उड़ा देता है और अपनी गल्फरेंड साही तब एक जी कहता है मर्लीन से एक आदमी को दूंडो सुजे लैंड में यही हमारे पास एक लीड है और दूसरी तरफ दुनिया में लोगों की उस वाइरस से इंफेक्शन लोगों की तादाद बढ़ते रहती है जी और हैरी स्टेट्मेंट हेटक्वार्टर पहुंसते है वहां मर्लीन बताता है कि विसके जल्दी ठीक हो जाएगा तब हैरी कहता है हमारे लिए मर्लीन कहता है हमने स्टेट्मेंट की रिसोर्सस की जरूड beverage और एग्जी को तो वह देखता है कि उसे भी वायरेस पकुड़ा रहता है तब वो कहता है हमें अभी जाना होगा Harry और Merlin को और सब वहां से चले जाते हैं फिर दिखाया जाता है एक वकिल पॉपी से मिलने आता है और वो वो US President से बात करते रहती है और कहती है मेरे सारे ड्रोन हर सिटी में तयार है बस एक वर कर्णिशन मानने को कहती है और कॉल काट देती है फिर दिखाया जाता है कि Harry और Xe प्लेन में बैठे हैं और Harry Xe से पूछता है क्या हुआ तो Xe कहता है मेरी ये गर्फ्रेंड है और अगर ये मिशन फेल हो गया तो वो नहीं बचेगी तो Harry कहता है हम कामियाब जरूर होंगे मर्लीन आता है और उने कुछ नए अड्रेस दिखाता है वो धर विस्की को होस आता है और वो जिंजर को बताता है कि Harry ने उसे गोली मारा था और जेट त्यार करने को कहता है फिर Xe और Harry बैठे रहते हैं तभी मर्लीन आता है और उन लोगों को विपन देता है मर्लीन कुछ बहाना बनाकर Xe का पैर हटाकर अपना पैर रख लेता है तभी Xe कहता है तुमने ये क्या किया वो तो मर्लीन बोलता है अभी emotional होने का समय नहीं है पहले mission फिर Harry और Xe वहाँ से चले जाते है तभी मर्लीन गाना गाकर पॉपी के आदमियों को बुलाता है उसकी तरफ और जैसे ही वो आते हैं तो वो लैंड माइन से अपना पैर हटा लेता है और प्लास हो जाता है फिर Xe और Harry गोली बारी स्टार्ट कर देता है और चारो तरफ से गोलीन चलने लगती है पर वो सब को मरते हुआ आगे बढ़ते है उन में से एक डॉक हैरी के पीछे भागता है दूसरी और दिखाया जाता है कि Xe वो ब्रिफकेस चार्ली से हासिल करता है आरेन आर्म को कंट्रोल करके अपनी वाच से है और एक तरफ हैरी को मारने वाला रहता है डॉक तवी हैरी को वो किटनेप हुआ हुआ सिंगर दोनों से उसे मिलक कर मार देते है एक जी वो ब्रिफकेस हैरी के पास लाता है तब पॉपी अपना एक और रोबोर डॉक और टाधा है और चार्ली एक जी से बिना आर्म के लडने आता है पर एक जी उसे हडा देता है और मार देता है तवी हैरी उस डॉपी के पडजर में जाग पिगला हूआ गुड है फिर वो दोनों पॉपी के पास जाते हैं और पॉपी वहीं रहती है उसे access कोड मांगते हैं तब Harry वो कोड़ डालने ही लगता है तो विसकी आ जाता और Harry को रोग देता है अपने वेपन से और कहता है अपने गण यहाँ फेक दो और वो फेक देते हैं और जैसे तैसे उसे मिंसर में डाल देते और उसके वाद वो एकसेस को डाल के सब को रेस्क्यू कर लेते हैं प्रिंसेस भी ठीक हो जाती है और प्रेसिडेंट को गिरफतार कर लिया जाता है कि टकिला भी ठीक हो जाता है और किंग स्मेंग के नाम का ड्रिंक भी होता है और ए with the end हो जाता है